फिर से एक बार हो बिहार में बाहार हो फिर से एक बार हो नितीशे कुमार हो अब की बार बिहार में नहीं बाहार इस बार ठीके तो है नितीश कुमार इस स्लोगन के साथ जेडियू ने 2020 में होने वाले चुनाव के लिए ताल ठोग दी है विधान सभा के रण में उतरने के लिए जेडियू ने एक बार फिर ठेट बिहारी अंदाज अपनाया है इस बार नारा दिया गया है क्यों करे विचार ठीके तो है नितीश कुमार पिछली बार की तरह इस बार भी जनजन की जुबा में चढ़ने वाला नारा दिया गया है जेडियू मुख्याले के बाहर दो होडिंग्स लगाए गया है पहली होडिंग्स में सोचते हुए नितीश कुमार की तस्वीर के साथ लिखा है क्यों करे विचार ठीके तो है नितीश कुमार वहीं दूसरी होडिंग्स लगी है जिसमें लिखा है सच्चा है अच्छा है चलो नितीश के साथ चले इसमें एक तरफ तो नितीश की बड़ी सी तस्वीर लगी है तो दूसरी तरफ बिहार जेडियू के अध्यक्ष वशिष्ट नारायन सिंग और सांसद आरसिपी सिंग की तस्वीर लगाई गई है इस होडिंग के जरिये जेडियू ने ये बताने की कोशिश की है कि विधान सभा चुनाव में नितीश कुमार ही चेहरा होंगे 2015 के चुनाव में नितीश कुमार की ब्रैंडिंग को लेकर रणनीती कार प्रशान किशोर ने बहुत काम किया था उन्होंने ही बिहार में बहार हो नितीश कुमार हो का नारा दिया था इसे ओडियो वीडियो के साथ साथ गाउ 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 गली गली तक पहुचाया भी गया था इस बार तो वो जेडियू के उपाध्ध्यक्ष हैं तो चुनाव को लेकर पार्टी की रणनीती में कोई कसर नहीं छोड़ रहे होंगे हाला कि इस नए नारे को लेकर विपक्ष जेडियो और नितीश पर निश्याना साध रहा है कि बिहार बे कुछ भी ठीक नहीं है 2015 के चुनाव में नितीश महागडबंधन का हिस्सा थे लेकिन बीच में ही गडबंधन को छोड़ कर बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली थी 2019 के लोगसभा चुनाव की तरह बीजेपी के साथ मिलकर जेडियू विधान सभा के रण में उतरना चाहेगी आनाइन चीवी के लिए अनुसिंग की रिपोर्ट